Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं जॉब नोटिफिकेशन के बारे में। तो फ्रेंड्स, आज की जॉब आपके लिए रहने वाली है बीपीएससी की तरफ से, बीपीएससी यानी कि बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से। तो friends, Bihar public service commission की तरफ से रिक्वायरमेंट नोटिफिकेशन जारी कर दी गई है। तो फ्रेंड्स, कौन-कौन सी यहाँ पे पोस्ट के लिए रिक्वायरमेंट नोटिफिकेशन जारी किए गए हैं, क्या वैकेंसी यहाँ पे रहने वाली है एंड क्या एजुकेशन क्राइटेरिया रहने वाला है, क्या सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा, तो पूरी जानकारी मिलेगी आपको इस वीडियो में। वीडियो में एंड तक बने रहें। तो फ्रेंड्स, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। बिना कोई टाइम वेस्ट किए करते हैं वीडियो को शुरू। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने बिहार लोक सेवा आयोग का जो है वो ऑफिशियल नोटिफिकेशन यहाँ पे ओपन कर लिया है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देखेंगे मैंने जो है वो यहाँ पे ऑफिशियल नोटिफिकेशन यहाँ पे इनका ओपन किया है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे इनका विज्ञापन संख्या आप देख सकते हैं जीरो पाँच ओब्लिक टू थाउजेंड ट्वेंटी वन का जो है इनका विज्ञापन संख्या है। तो फ्रेंड्स, टोटल पोस्ट की हम बात करें तो वन थर्टी एट यहाँ पे टोटल पोस्ट इन्होंने बताई है। नेक्स्ट हम बात करें तो फ्रेंड्स, यहाँ पे कैटेगरी वाइज जो पोस्ट है यहाँ पे तो अनु अनारक्षित यहाँ पे पोस्ट यहाँ पे बताई गई हैं फिफ्टी फोर पोस्ट जो है वो अनारक्षित फिफ्टी फोर पोस्ट हैं। तो आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग में आपकी फोर्टीन पोस्ट हैं, अनुसूचित जाति में यहाँ पे ट्वेंटी टू पोस्ट हैं, अनुसूचित जनजाति में आपकी टू पोस्ट हैं, अन्यथा पिछड़ा वर्ग में आपकी ट्वेंटी फाइव पोस्ट हैं, या पिछड़ा वर्ग में आपकी सेवनटीन पोस्ट हैं, पिछड़े वर्ग की महिलाओं में आपकी फोर पोस्ट हैं। तो टोटल आपकी वन थर्टी एट पोस्ट यहाँ पे रहने वाली है। नेक्स्ट हम बात करें तो स्वतंत्रता सेनानियों के लिए यहाँ पे थ्री पोस्ट रहने वाली है। नेक्स्ट हम बात करें दृष्टिबाधित के लिए टू पोस्ट है, मूक बधिर के लिए आपकी टू पोस्ट है, चलन दिव्यांगता के लिए वन पोस्ट है एंड मनोविकार के लिए एक पोस्ट यहाँ पे रहने वाली है। जो आपको वेतन माह मिलेगा तो फ्रेंड्स ये मिलेगा आपका सेवन वेतन माह के हिसाब से। और आपकी योग्यता जो रहने वाली है शैक्षणिक योग्यता, तो फ्रेंड्स आपने वाणिज्यिक, अर्थशास्त्र या सांख्यिकी अथवा गणित में से किसी एक विषय में मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से जो वो आपने डिग्री की होनी चाहिए, या आपने एम ए बी ए की होनी चाहिए, या आपने सी ए की होनी चाहिए। तो फ्रेंड्स, इसमें से आपके पास किसी एक में भी आपके पास डिग्री है तो आप इसके लिए जो वो अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करें तो फ्रेंड्स यहाँ पे उम्र सीमा जो आप देखें तो फ्रेंड्स न्यूनतम सीमा जो है वो आपकी इक्कीस वर्ष होनी चाहिए तथा अधिकतम अनारक्षित सीमा जो आपकी थर्टी सेवन वर्ष यहाँ पे बताई गई है पुरुषों के लिए। पिछड़ा वर्ग अन्यथा पिछड़ा वर्ग में पुरुष एवं महिला अनारक्षित महिला फोर्टी वर्ष तथा अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति पुरुष एवं महिला फोर्टी टू वर्ष यहाँ पे बताई गई है। नेक्स्ट हम बात करें फ्रेंड्स यहाँ पे तो फ्रेंड्स यहाँ पे एग्ज़ाम की डेट की बात करें तो फ्रेंड्स यहाँ पे एग्ज़ाम की लास्ट डेट की हम बात करें तो फ्रेंड्स पंद्रह पाँच दो हज़ार इक्कीस तक जो अब इसका लास्ट डेट होगी। शैक्षणिक योग्य से संबंधित सभी प्रमाण पत्र ऑनलाइन आवेदन भरने की अंतिम तिथि जो अब आपकी पंद्रह पाँच दो हज़ार इक्कीस के पूर्व का निर्गत होना चाहिए, अन्यथा उम्मीदवार की उम्मीदवारी रद्द कर दी जाएगी। तो फ्रेंड्स पंद्रह पाँच दो हज़ार इक्कीस से पहले पहले आपको जो है वो फॉर्म फिलअप कर लेना है। नेक्स्ट हम बात करें यहाँ पे तो फ्रेंड्स साक्षरता का पूर्णांक आपका 120 अंकों का होगा। तो फ्रेंड्स आपको जो वो 120 अंकों का जो है वो साक्षरता का पूर्णांक एग्ज़ाम आपका होने वाला है। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट हम बात करें यहाँ पे आरक्षण जो आपका होगा तो ऑनलाइन आवेदन जो है वो आपका करना होगा। ऑनलाइन आवेदन पत्र में इंगित कॉलम में आरक्षण का दावा करने का आरक्षण का लाभ नहीं मिलेगा। तो फ्रेंड्स आपको जो वो ऑनलाइन में आरक्षण का दावा करने पर जो वो लाभ नहीं मिलने वाला है। नेक्स्ट हम बात करें यहाँ पे फ्रेंड्स तो ऑनलाइन फॉर्म भरने में के क्रम में अभ्यर्थियों से कथित सूचना की सिर्फ फॉर्म डाटाबेस संधारित करने हेतु जाती है। अगर उक्त सूचना में संबंधित किसी प्रकार की छूट विज्ञापन में अंकित नहीं है तो उसका दावा तो मान्य होगा, अन्यथा उसका लाभ देय होगा। विज्ञापन में वर्णित सूचना स्तर जानकारी किसी प्रकार की छूट अंतिम रूप में मान से मान्य होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये आप पूरी डिटेल इसकी पढ़ सकते हैं। बाकी की जो अब वो आपको ऑनलाइन आवेदन कब से स्टार्ट हो जाएगा तो फ्रेंड्स ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ करने की जो तिथि है वो आपकी सतारह चार दो हज़ार इक्कीस से स्टार्ट हो जाएगी एंड ऑनलाइन आवेदन भरने की अंतिम तिथि जो वो आपकी पंद्रह पाँच तक जो वो ख़त्म हो जाएगी। एंड आपकी जो है रजिस्ट्रेशन के बाद आपकी जो एडिट करने की ऑप्शन रहेगा वो आपका यहाँ पे जो पेमेंट करने के पूर्व तक उपलब्ध होगा। तो फ्रेंड्स पेमेंट करने के पूर्व तक उपलब्ध होगा, उसके बाद जो अब आपका उपलब्ध नहीं होगा। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पे देख सकते हैं पेमेंट करने एवं आवेदन के फाइनल सबमिशन किए जाने के बाद अभ्यर्थी स्वयं द्वारा की गई प्रविष्टि को पुनः एडिट कर सकते हैं, जिसके लिए विज्ञापन के आवेदन भरने की अंतिम निर्धारित तिथि के बाद एक सप्ताह दिनांक चौबीस पाँच तक का समय दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स चौबीस पाँच तक जो वो आप उसको करेक्शन कर सकते हैं, परंतु वह निम्न प्रविष्टियों में परिवर्तन नहीं कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आप ये देख सकते हैं जिन प्रविष्टियों में फ्री का निर्धारण प्रभावित होगा। तो फ्रेंड्स ये आप देख सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करें यहाँ पे तो फ्रेंड्स यहाँ पे नेक्स्ट हम बात करें तो फ्रेंड्स आप यहाँ पे जो अपना डाउनलोड फील्ड एप्लीकेशन सेक्शन, तो फ्रेंड्स यहाँ पे अंतिम रूप से ऑनलाइन आवेदन आप जो है वो कहाँ पे कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके जो है वो आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स इनकी ऑनलाइन वेबसाइट पे जाके जो वो आप आवेदन कर सकते हैं। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करें तो फ्रेंड्स आप का जो एग्ज़ाम रहने वाला है, तो एग्ज़ाम में क्या क्या जो अब आपसे पूछा जाएगा। तो फ्रेंड्स एग्ज़ाम में जो आपसे पूछा जाएगा, तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप एग्ज़ाम देख सकते हैं इनका जो आपका एग्ज़ाम रहने वाला है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे एग्ज़ाम आपका रहने वाला है। चयन आपकी प्रक्रिया क्या रहने वाली है, तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं चयन प्रक्रिया आपकी रहने वाली है। प्रारंभिक परीक्षा मुख्य लिखित परीक्षा एवं साक्षात आधार पर की जाएगी। तो फ्रेंड्स आपकी जो अब परीक्षा की अवधि दो घंटे की होनी है, कुल वन हंड्रेड मार्क्स के होने। फ्रेंड्स दो घंटे की आपकी परीक्षा अवधि रहेगी एंड दो वन हंड्रेड फिफ्टी मार्क्स के आपके एग्ज़ाम होने वाला है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे आप अपने अनिवार्य विषय देख सकते हैं, सामान्य हिंदी, सामान्य अध्ययन प्रथम पत्र, सामान्य अध्ययन द्वितीय पत्र। तो फ्रेंड्स अवधि जो आपकी थ्री थ्री आवर्स यहाँ पे बताई गई है, हंड्रेड मार्क्स, थ्री हंड्रेड अंक एंड थ्री हंड्रेड अंक। वैकल्पिक वैकल्पिक विषय यहाँ पे बताया गया है, इनमें से किसी एक विषय का चयन करना होगा आपको। तो फ्रेंड्स यहाँ पे वाणिज्यिक अर्थशास्त्र, गणित या सांख्यिकी, थ्री आवर्स एंड थ्री हंड्रेड अंक। तो फ्रेंड्स इनमें से आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स एग्जामिनेशन फ़ीस की हम बात करें, एग्जामिनेशन फ़ीस क्या रखने वाली है, तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं सामान्य अभ्यर्थियों के लिए जो एग्जामिनेशन फ़ीस रहने वाली है वो सिक्स हंड्रेड रुपीज़ यहाँ पे रहने वाली है। और केवल बिहार के राज्य के अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति वालों के लिए जो रहने वाली है अब आपकी वन फिफ्टी रुपीज़ यहाँ पे रहने वाली है। बिहार राज्य की स्थायी निवासी सभी आरक्षित आरक्षित अनारक्षित वर्ग की महिलाओं उम्मीदवार के लिए आपकी वन फिफ्टी रुपीज़ यहाँ पे रहने वाली है। एंड नेक्स्ट हम बात करें दिव्यांग अभ्यर्थियों के लिए भी आपकी वन फिफ्टी रुपीज़ यहाँ पे रहने वाली है। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट हम बात करें अन्य सभी उम्मीदवारों के लिए सिक्स हंड्रेड रुपीज़ यहाँ पे रहने वाली है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये थी आपकी वीडियो। एंड फ्रेंड्स इस सेशन की पीडीएफ के लिए आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप जी के वाई दिनेश पे जुड़ सकते हैं। तो फ्रेंड्स इसकी मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो वहाँ से जाके आप मुझे टेलीग्राम ग्रुप जी के वाई दिनेश पे ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे मैं इसकी पीडीएफ आपको डाल दूंगा, तो वहाँ से आप इसकी पीडीएफ जो है वो पढ़ सकते हैं। अगर कोई मिस्टेक हुई हो मुझसे तो वहाँ से आप उसको पढ़ लेना एंड उसकी करेक्शन कर लेना। Thank you, good bye, take care.